Hello friends, welcome back to the tetrahedronchemistryclasses. So guys, अभी अभी मॉर्निंग सेशन का फर्स्ट सेशन का जो CSIR NET chemical sciences और किसी का भी एग्ज़ाम है जो अभी फिनिश हुआ है, तो अभी मैं बिल्कुल एग्जामिनेशन हॉल से ही बाहर निकला हूँ। पेपर देखने अक्सर जाता हूँ, तो इस बार का जो पेपर का जो मेरा FIRST IMPRESSION है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। देखिए, जो लोग भी पेपर दे के आ चुके हैं उन्हें मालूम है, जैसे ही उन्होंने सेक्शन ए जनरल एप्टीट्यूड वाला पार्ट देखा होगा तो उनमें से वो लोग जिनका मैथमेटिकल बैकग्राउंड नहीं रहा है या जो लगातार मैथमेटिक्स के टच में नहीं है उनको खासी परेशानी हो सकती है, because this time that aptitude part from of this of this examination basically more inclined towards the mathematical skills. If you know the basic mathematics, right, ninth and tenth में जो होता है तभी आप सॉल्व कर पाएंगे। लॉजिकल एस्पेक्ट्स थोड़े से कम नज़र आते थे, लेकिन इसके बाद जैसे ही स्विच करते हैं आप ऑप्शन सेक्शन बी की तरफ, राइट, तो सेक्शन बी को देख के आपको खासी खुशी हो सकती है, क्योंकि सेक्शन बी से बहुत बढ़िया क्वेश्चन जो है, बहुत इजी क्वेश्चन इस बार पूछे गए हैं। लेकिन ये सारी की सारी खुशी जो है आपकी काफूर हो जाएगी या हो गई होगी जब आपने सेक्शन सी देखा होगा, क्योंकि सेक्शन सी के क्वेश्चंस उतने बढ़िया क्वेश्चंस नहीं थे और बहुत ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चंस नहीं थे, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे गए थे। तो FIRST IMPRESSION में ऐसा लगता है जैसा कि पिछले दो तीन साल का अगर आप देखें एग्ज़ामिनेशन का पैटर्न, तो ये एग्ज़ाम उनसे थोड़ा सा डिफरेंट नज़र आता है। अगर आप एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करते हैं कि कितने में जे आर एफ मिलना चाहिए स्टूडेंट्स को, तो देखिए हर बार लगभग आप देखते हैं कि 50% मार्क्स आपने सिक्योर करने होते हैं आउट ऑफ 200 में से आपके लगभग लगभग 100 के आसपास की मार्क्स हमेशा ही रहते हैं। इस बार भी कुछ नया नहीं होने वाला है। अगर आप 90 से 100 के बीच में मार्क्स कहीं सेलेक्ट करते हैं तो फेयर चांसेस रहेंगे आप लोगों के जे आर एफ क्वालिफाई करने के लिए, इतना ज़रूर ध्यान रखेंगे। अच्छा, इसके बाद अगर आ, हम आते हैं क्वेश्चंस की तरफ को, तो साथियों देखिए मैं आपको बताता हूँ, अगर आपने tetrahedronchemistryclasses रेगुलर फॉलो किया है और सिर्फ अगर आपने spectroscopy, coordination chemistry, organometallic chemistry, यही तीन अगर आपने फॉलो किए हैं तो लगभग लगभग फिर 50 मार्क के क्वेश्चन जो हैं इन तीन यूनिट से, जो लगातार जो तीन सेक्शंस मैं आपको बता चुका हूँ। स्पेक्ट्रोस्कोपी में मैंने भी प्रीवियस ईयर प्रॉब्लम सारी 2019 तक की सॉल्व करी थी, ठीक है। इसके अलावा स्पेक्ट्रोस्कोपी पे, पे एन एम आर पे, यूवी पे मैं काफ़ी डिटेल में, मास स्पेक्ट्रोमेट्री पे डिटेल में लेक्चर्स बना चुका हूँ। कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री की मेरी एक्सक्लूसिव सीरीज़ है। सिमिलरली लगभग लगभग 70-80% मैं ऑर्गेनोमेटालिक भी कंप्लीट कर चुका हूँ। इसके अलावा वेस्पर थ्योरी अगर किसी ने पढ़ी है, दो क्वेश्चन वहाँ से भी इस बार आपको मिले हुए हैं, ठीक। आई यू पी ए सी नॉमेनक्लेचर अगर आपने देखा है तो एक बहुत सिंपल क्वेश्चन I U P A C nomenclature से भी आया हुआ है।
तो ऐसे ही अगर आप देखें तो लगभग लगभग अगर TETRAHEDRON CHEMISTRY CLASSES को जो लोग फॉलो कर रहे हैं रेगुलरली, वो इस बात को और एग्ज़ाम देकर अभी आए हैं, वो इस बात को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि लग जो TETRAHEDRON CHEMISTRY CLASSES के लेक्चर्स हैं उसमें से लगभग लगभग ऑन एन एवरेज 50 से 60 मार्क्स का सिर्फ 3-4 यूनिट से ही पूछा गया है। तो ये मेरा FIRST IMPRESSION है एग्जामिनेशन के लिए। मैं इसको मॉडरेट टाइप क्वेश्चन पेपर कहूँगा, neither very difficult not too easy, moderate है। uh, हो भी सकता है, देखिए कई लोगों को लगता है कि बहुत आसान लगे, लेकिन इतना आ, मेरी ओपिनियन में अगर आप देखें पर्सनली मुझे लगता नहीं कि बहुत ज़्यादा टेक्निकल और क्लियर कट क्वेश्चंस थे। तो अगर आप 90 से 100 के बीच में मार्क्स ला सकते हैं तो मुझे लगता है इस बार आपकी उम्मीद बढ़िया रहेगी जे आर एफ क्वालिफाई करने के लिए। तो ये मेरा FIRST IMPRESSION था। अब क्योंकि मैं अपने घर से बहुत दूर हूँ, मेरे पास इंटरनेट की सुविधा वगैरह कुछ इस समय नहीं है। जैसे ही मैं घर पहुँचूँगा तो जितनी मेरी मेमोरी में क्वेश्चंस हैं या जो मेरे स्टूडेंट्स क्वेश्चन मुझे ला के देंगे तो उन क्वेश्चंस को मैं सॉल्व करके दोबारा से एक वीडियो और बनाऊंगा जहां पे मैं इन क्वेश्चंस की डिटेल आपको शेयर करूंगा। तो चलिए अभी के लिए चलते हैं। बेस्ट विशेज़ आपके रिजल्ट्स के लिए। Thank you, thank you very much.